आज आपको बताने वाला हूं में आठ ऐसे फ्रेंडली चीजे खाने की चीजे जो पेनिस फ्रेंडली है और जिसे एरेक्षन में बहुत फायदा हो सकता है आईए मेरा नाम है डॉक्टर दीपक रेकर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा वैसन मुक्टितर्नियो कि एक जो है नमबर एक वह है कैफेन कैफेन जो एक्चुली यह बहुत फायदिमन है कुछ लिमिट तक तीन हजार पेशन्ट के ऊपर एक स्टड़ी की गई और उनको पच्चासी से तीन सो मिलिगराम कैफेन दिया गया अब पच्चासी से तीन सो मिलिगराम कैफेन इसका मतलब उनको कम से कम 200-720 ml कॉफी दी और पाया गया है कि इनमें इरेक्षन का प्रमान बहुत अच्छा थ एस कंपेर टू जिनको कॉफी नहीं दिए तो कैफेन बहुत अच्छा है कॉफी पी सकते हैं कुछ लिमिट तक कैफेन एडिक्शन भी होता है तो इसलिए एडिक्शन नहीं होना चाहिए नंबर दो है पालक सब्जी खा सकते हैं पालक उबालकर उसमें नमक मिज़े आके खा स क्याइब करते हैं पालक काृंदा बहुत तक भास टे घड़ा फौली ऑचिछ रहने के कारण इसलिचन में बहुत फ्यादय मन्सih नंबर तीन जो है वह एपल सेउसमें उर्स graffitiणری रहता है ज्यादा मात्रा में और स्पेशली स्किन जो है मतलब चमड़ी एपल की वह खाना के लोग वह निकाल देते हैं वन एपल एडे किपसे डॉक्टर अभे ऐसा बोला जाता है एक एपल रोजखाव डॉक्टर के यहां जाने की जुरत नहीं पड़ेगी एपल से बहुत ही बढ़ाने में बहुत है नमबर पांच चीली पेपर चीली पेपर में कैपसे सीन हैं और कैपसे सीन एक एक करके माना जाता है और वह आप लेते हैं तो डेफिनेटली इरेक्शन में ब्लेड फ्लो में बहुत फाइदमन और इच्छा इंट्रेस्ट ज्यादा आपका बढ़ स साथ है ओट मिल ओट में अफ्रोडाइज एक माना गया है और ओट मिल आप लेते हैं तो उसमें इरेक्शन में बहुत फैदे मन होता है इच्छा बहुत बढ़ती है स्पर्म काउंट अच्छा होता है टेस्ट्रोशन लेवल बढ़ जाती है नमबर आठवा है टोमेटो इसके बारे मैंने अलग वीडियो बनाया हुआ है इसमें लाइकोपिन अधिक मात्रा में होता है विटामीन सी होता है और स्पर्म काउंट स्पर्म कॉंसेंटरेशन में बह इनको दिया आता है चवाल इस लोगों को इरेक्शन में बहुत फैदा होगा तो इसी यह आठ चीजे है जो पेनिस फ्रेंड़ी है जो खाते है तो बहुत ही फाइदा इरेक्शन में अर्ली जैकुलेशन में हो सकता है नंबर एक कैफिन नंबर दो पालक नंबर तीन सेप न आइकरो थैंक यू वेरे मच बहुत है झाल झाल